कीर्ति आजाद ने भाजपा को इस लोकसभा सीट से पहली बार दिलाई थी जीत, अब TMC के प्रत्याशी। जानिए दरभंगा लोकसभा सीट का राजनीतिक समीकरण। बिहार का दरभंगा लोकसभा सीट मिथिलांचल के सबसे दिलचस्प सीटों में से एक है। आपातकाल तक इस सीट पर कांग्रेस का दबदबा हुआ करता था और इसके बाद भारतीय लोक दल, जनता दल, राजद के साथ भाजपा ने इस सीट पर जीत हासिल की है। यहाँ के पाँच सांसद सरकार में मंत्री रह चुके हैं। दरभंगा के सीट को मिथिलांचल की हृदय स्थली भी कहा जाता है। हर पार्टी के लिए ये सीट काफी खास है। दरभंगा बिहार की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में भी काफी लोकप्रिय है। यहाँ का इतिहास महाभारत और रामायण काल से जुड़ा है। इसकी चर्चा पौराणिक काव्यों में भी की गई है। दरभंगा शब्द द्वार बंग या फारसी भाषा के शब्द दड़े बंगाल या बंगाल का दरवाजा का मैथिली भाषा में कई सालों तक चलने वाले स्थानीयकरण का नाम है। मान्यताओं के अनुसार मुगल काल में दरभंगा खान ने इस शहर को बसाया था। वहीं रजवाड़ों के दरभंगा राज का यहाँ हमेशा ही एक अलग स्थान रहा है। इनकी रियासत मिथिला और बंगाल के कुछ इलाकों में कई किलोमीटर तक फैली थी और इस रियासत का मुख्यालय दरभंगा हुआ करता था। दरभंगा में ऐतिहासिक पर्यटक स्थल के तौर पर राज परिसर और किला का सौंदर्य देखने को मिलता है। यहाँ यहाँ के महल, मंदिर आदि को पुराने प्रतीक के तौर पर देखा जाता है। साल 2024 में दरभंगा का विकास कार्य जारी। साल 2024 में दरभंगा का विकास कार्य जारी है। यहाँ हाल ही में सांसद डॉक्टर गोपाल ठाकुर ने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की फेज थ्री के अंतर्गत दरभंगा ग्रामीण विधानसभा के सदर प्रखंड में सोनकी वाया महुआ जफरा कांटी बहुवाही अति हर 6.5 किलोमीटर लंबे सड़क का उद्घाटन किया है। इससे कई लोगों को सीधा लाभ पहुंचेगा। दरभंगा में सड़क नाला निर्माण को भी मंजूरी मिली है। इसके बाद नगर के सात वार्डों में सात दशमलव छह चार करोड़ से जल निकासी का काम होगा। साथ ही यहाँ सुगम यातायात की भी व्यवस्था पर जोर दिया जा रहा है। हाल ही में यहाँ दरभंगा स्टेशन कायाकल्प की योजनाओं की भी शुरुआत की गई है। अमृत भारत रेलवे स्टेशन योजना के तहत दरभंगा और सकरी स्टेशन के पुनर्विकास के कार्य का शिलान्यास किया गया। दरभंगा एम्स के निर्माण कार्य का भी रास्ता साफ हो चुका है और बिहार सरकार ने केंद्र सरकार की सभी शर्तों को मान लिया था। दरभंगा के एयरपोर्ट पर नाइट लैंडिंग भी हो चुकी है। अब तक किसका रहा इस क्षेत्र पर दबदबा? समय के साथ साथ दरभंगा की लोकसभा सीट ने कई बदलाव को देखा है। यहाँ साल उन्नीस सौ बावन से लेकर 1972 तक कांग्रेस का दबदबा हुआ करता था, लेकिन साल 1977 में कांग्रेस की रफ्तार को समाजवादियों ने रोक दिया था। 1977 में जनता पार्टी के सुरेंद्र राजा की जीत दर्ज हुई थी। साल 1980 में कांग्रेस के हरिनाथ मिश्र ने जीत हासिल की और ये कांग्रेस की आखिरी जीत थी। साल उन्नीस में इंदिरा गांधी की हत्या के बाद इस सीट से ललित नारायण मिश्रा के बेटे विजय कुमार मिश्रा ने लोक दल के उम्मीदवार के रूप में जीत हासिल की और साल 1999 में कीर्ति आजाद ने पहली बार यहां भाजपा को जीत दिलाई। वहीं लालू यादव के सत्ता में आने के बाद यहां का राजनीतिक समीकरण बदल गया और एमयू के छात्र नेता रहे मोहम्मद अली अशरफ की जीत हुई। यहां करीब डेढ़ दशक तक क्रिकेटर कीर्ति आजाद और अशरफ फातमी के बीच चुनावी टक्कर हुआ। साल 2009 और 2014 में कीर्ति आजाद ने फातमी को मात दी थी। वहीं दिलचस्प बात यह है कि दोनों नेताओं को अपनी पार्टी से मतभेद हो गया। दोनों सांसदों ने साल 2019 में अपनी पार्टियों को छोड़ दिया। उसके बाद भाजपा ने साल 2009 में पूर्व विधायक गोपाल जी ठाकुर को टिकट दिया और इन्होंने राजद के प्रत्याशी को मात दी थी। फिलहाल कीर्ति TMC में है और फातमी जदयू में। कीर्ति आजाद को TMC ने पश्चिम बंगाल के बर्दवान दुर्गापुर से टिकट दिया है। साल 2024 के चुनाव पर टिकी सभी की नजर। साल 2004 में भाजपा ने इस सीट को खो दिया था और राजद की यहां से जीत हुई थी, लेकिन फिर भाजपा के झोली में ये सीट आज गई थी। इसके बाद से ये सीट भाजपा के ही खाते में है। हालांकि इस सीट से सबसे अधिक सांसद बनने का रिकॉर्ड मोहम्मद अली अशरफ फातमी के पास है। उन्होंने दो बार जनता दल और दो बार राजद के टिकट से यहां से चुनाव जीता है। इसके बाद भाजपा के कीर्ति आजाद इस सीट से सांसद रहे। अली अशरफ फातमी को पार्टी छोड़ने के बाद काफी नुकसान उठाना पड़ा था। वहीं कोसी की बाढ़ और इलाके की सुखाड़ यहां सबसे बड़ा चुनावी मुद्दा रहा है। ब्राह्मण, यादव और मुस्लिम वोटरों के वोट का यहाँ की चुनावी राजनीति में अहम योगदान रहता है। साल 2014 के चुनाव में जदयू और भाजपा ने अलग अलग चुनाव लड़ा, लेकिन इस बार फिर से दोनों एक साथ है। इस कारण इस बार क्या होता है ये देखना काफी दिलचस्प होगा। अभी के लिए इतना ही। अब जाते जाते हम आपके लिए एक सवाल छोड़कर जाते हैं। आपके अनुसार क्या साल 2024 के चुनाव में दरभंगा में भाजपा की जीत बरकरार रहेगी? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। धन्यवाद।